हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो आवर यूट्यूब चैनल लाइफ एक्स आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल लाइफ एक्स पर हार्दिक स्वागत है आज हम लाइफ एक्स में आपके लिए लेकर आए हैं नवरात्रों के विशे में एक खास जानकारी जिसके बारे में आप बिल्कुल अंजान है और इसलिए आपको इस जानकारी के बारे में जरूर जानना चाहिए क्योंकि ये जानकारी आपके लिए काफी फाइदरमन साबित हो सकती है दोस्तों जैसे कि आप सब जानते हैं नवरात्रे शुरू हो गए हैं और हर कोई माँ भगवती को खुश करने के लिए अपनी और से पर्यास भी कर रहा है माना जाता है कि अगर माँ खुश हो गई हो तो वक्तों की मनो कामना भी पूरी हो जाएगी लेकिन कई बार दोस्तों हम कुछ ऐसा कर बैठते हैं कि मा नाराज भी हो सकती है और अगर मा नाराज हो जाए तो आपको जीवन में कई सारे संक्रटों का सामना भी करना पड़ सकता है तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं कुछ खास बातें जिनें आपको भूल कर भी नहीं करना है अन्यत्था माता नाराज हो जाएंगी तो चलिए दोस्तों इसके बारे में विस्तार पूर्वग बात करते हैं दोस्तों नवरात्री का त्युहार शुरू हो गया है और सभी लोग दूमदाम से मा भगवती को परसंद करने की कोशिश करते जा रहे हैं लेकिन कई बार हम अनजाने में कुछ ऐसे काम कर बैठते हैं जिससे मा भगवती नाराज हो सकती है तो आज हम आपको ऐसी कुछ चीजों के बारे में सचेट करने जा रहे हैं दोस्तों नवरात्री पर देवी पूजन और नो दिन के वरत का बहुत मैत्तव है आप मेंसे बहुत से लोग ये नो दिन के वरत रखते होंगे ये नो वरत मा दुरगा के नो रोपों की अराधना के लिए किये जाते हैं लेकिन इन नो दिनों में वरत रखने वालों के लिए कुछ नियम होते हैं तो आए जानते हैं कि वो कौन से हैं दोस्तो नवरात्र में 9 दिन का वरत रखने वालों को दाड़ी मोच और बाल नहीं कटवाने चाहिए इस दोरान बच्चों का मुंडन करवाना शुब होता है 9 दिनों तक नाखुन नहीं काटने चाहिए ऐसा करना अशुब माना जाता है अगर आप नवरात्र में कलश थापना कर रहे हैं माता की चोकी का आयोजन कर रहे हैं या अखंड जोत जिला रहे हैं तो इन दिनों गर खाली छोड़ कर ना जाए ऐसा करना अच्छा नहीं माना जाता इस दोरान खाने में प्याज, लेसुन और नोन वेज बिलकुल ना खाएं ये चीज़ें खाने से मा भगवती नराज हो सकती हैं दोस्तों नो दिन का वरत रखने वालों को काले कपड़े बिलकुल नहीं पहनने चाहिए काले कपड़े नकारत्मक उर्जा का संकेत माने चाते हैं वरत रखने वाले लोगों को बेल्ट, चपल, जूते, बैक जैसी चमडे की चीज़ों का इस्तिमाल बिलकुल नहीं करना चाहिए और ये चीज़ें पहन कर या लेकर मंदी नहीं जाना चाहिए वरत रखने वालों को 9 दिन तक नीबू नहीं काटना चाहिए क्योंकि ये अशुब होता है वरत में 9 दिनों तक खाने में अनाज और नमक का सेवन नहीं करना चाहिए खाने में कुट्टू का आटा, समारी के चावल, सिंगाडे का आटा, साबू दाना, सेंदा नमक, पल, आलू, मेवे, मुंगफली खा सकते हैं दोस्तों विश्णु पुरांट के अनुसार नवरात्री वरत के समय दिन में सोने, तंबाकू चबाने और शारीरिक संबंद बनाने से भी वरत का फल नहीं मिलता है तो इसलिए वरत करते समय ऐसा बिलकुल ना करें दोस्तों ये है कुछ ऐसे काम जिने आपको नवरात्री के शुब अफसर पर बिलकुल भी नहीं करना है क्योंकि ये अशुब माने जाते हैं तो दोस्तों ये हैं हमारा आज का खास टोपिक जिसमें हमने आपको बताए कुछ ऐसे काम जिनने अगर आप भूल कर भी नवरात्री के इन नो दिनों में करेंगे तो मा भगवती नाराज हो सकती है दोस्तों अगर आप भी इस जानकारी से अभी तक अंजान हैं और नवरात्री के इन शुब अफसर पर मा भगवती को परसंद करने की कोशिश कर रहे हैं और मा का आशिरवाद प्राप्त करना चाहते हैं तो इस फीडियो में बताएगे ये जानकारी आपके लिए काफी फाइदेमन साबिट हो सकती है तो अंत में दोस्तों हम आपको यही सला देंगे कि आप ये काम भूल कर भी ना करें और मा भगवती के क्रोद के पात्र बनने से बचें और मा का आशिरवाद प्राप्त कर दनलाब, सुक्सम्रीदी और जीवन को अनंद में बनाएं उमीद है दोस्तों आपको ये जानकारी पसंदाई होगी आपको अमरे ये वीडियो कैसी लगी इसके बारे में अपनी राइज जरूर दें अगर आपको अमरे ये वीडियो पाइदेमन लगे तो इस वीडियो को अपने दोस्तों से जरूर शेयर करें क्योंकि दोस्तों आप लोगों का एक शेयर किसी की जिन्दगी समवार सकता है लाइक एंड कमेंट करके इस वीडियो के बारे में अपना फीड़बैक भी दें और हमारे चैनल लाइफ एक्स को सब्सक्राइब करना ना भूले कीप शेयरिंग और कीप स्पोर्टिंग अस हम आपको जल्दी मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ थैंक्स पर वाचिंग